दोस्तों, आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी कि टाटा मोटर्स अपने पोर्टफोलियो को अपडेट करता जा रहा है मार्केट में कॉम्पिटिशन्स को देखते हुए, साथ ही नए नए मॉडल्स भी इनके पोर्टफोलियो में ऐड होते जा रहे हैं। अब बात आती है एक नए कार की जो कि हमें अप्रैल 2024 तक मार्केट में देखने के लिए मिल जाएगी, यानी कि टाटा के पोर्टफोलियो में अगेन एक और कार ऐड ऑन होती जा रही है जिसका नाम है tata curvv. अब जो tata curvv है ना, वो एक कूपे लाइक डिजाइन हमें देखने के लिए मिल जाएगा, यानी कि मोस्टली जो एलिमेंट्स है ना, जो साइड लुक है वो हमें नेक्सॉन जैसी मिलेगी, बट पीछे हमें कूपे डिज़ाइन मिल जाएगा और कहीं ना कहीं एक नया डिज़ाइन लैंग्वेज हमें मिल जाएगा और लोग काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट भी होने वाले हैं। अब tata curvv ना हमें पिछले रिसेंट मंथ्स के अंदर काफ़ी बार इसका जो टेस्ट म्यूल है वो रोड पर टेस्ट होते हुए देखा गया है, जिसमें हमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एलिमेंट्स भी पता चले, इंटरेस्टिंग बातें पता चल चुके हैं इस कार के बारे में। बट आज tata curvv का जो डिज़ाइन पेटेंट है वो पूरी तरीके से लीक हो गया है, जिसके अंदर इसका इंटीरियर पूरी तरीके से देखा जा सकता है। ये पेटेंट जो है वो यहाँ पर लीक हुआ है, जिसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स भी देखे जा सकते हैं। सो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि tata curvv के अंदर कौन-कौन से फीचर्स आने वाले हैं जो कि कंफर्म हो चुके हैं इस पेटेंट डिज़ाइन से। सो दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं अभिनिया ऑटो व्लॉग्स। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे जो कंटेंट है वो हम आप लोगों के साथ डेली शेयर करते रहते हैं। तो चलिए बात करते हैं tata curvv के बारे में।
दोस्तों यहाँ पर मैं आपको वो डिज़ाइन पेटेंट दिखा रहा हूँ जो कि लीक हुआ है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एच यू डी है वो यहाँ पर क्लियरली देखी जा सकती है कर्व के स्टीयरिंग व्हील के जस्ट पीछे। ये रिफ्लेक्शन बेस्ड जो एच यू डी है वो रहने वाली है, जिसके ग्लास के ऊपर पूरी इन्फॉर्मेशन जो होती है वो डिस्प्ले रहती है। अब ये वाली जो एच यू डीज़ होती है ना, ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल होती है क्योंकि इसमें कोई ज़्यादा कैलिब्रेशन करने की ज़रूरत नहीं होती। और जो एच यू डीज़ होती है जो कि प्रोजेक्शन बेस्ड होती है ना, वो काफ़ी ज़्यादा महंगी होती है, कॉस्टलियर भी होती है, बट ये थोड़ा सा अफोर्डेबल होती है। अब जो एच यू डी है ना वो यहाँ पर आ जाएगी और जो एच यू डी है ना वो काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट रहती है जो भी कार को ड्राइव कर रहा है। साथ ही सेफ्टी पॉइंट के हिसाब से देखें तो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट भी करती है ये सेफ्टी के अंदर, क्योंकि जब आप अगर कोई कार चला रहे हैं जिसके अंदर एच यू डी है तो आप एकदम सीधा सामने देखेंगे, आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है नीचे आइस करके स्पीड वगैरह या और अदर इन्फॉर्मेशंस देखने की, क्योंकि एच यू डीज़ के अंदर आपको जैसे R P M, speed, A C function, fuel economy, warning notifications, gear position, turn by turn navigation, ये सारी चीज़ें दिखाई देती हैं। वो डिपेंड करता है कि कैसी एच यू डी है। तो ये इन सारी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको क्लस्टर मीटर पर बार-बार देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये कहीं ना कहीं जो सेफ्टी है उसको इम्प्रूव कर देता है।
साथ ही और अगर आप हाइलाइट्स यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ से ये भी रिवील हो जाता है कि फाइव सीट जो लेआउट है वो यहाँ पर रहने वाला है tata curvv का, तो फाइव सीट के अंदर आएगी। साथ ही large floating touch screen infotainment system यहाँ पर मिलेगा जो कि हमें डैशबोर्ड पर नज़र आ रहा है। और यहाँ पर अब नया जो टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील है वो मिलेगा और ये सेम वही होगा जो कि हमने नेक्सॉन, हैरियर और सफारी के अंदर देखा है। साथ ही अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो पूरा सेंटर कंसोल चेंज किया गया है। रोटरी डायल्स भी यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल रहे हैं और स्टोरेज स्पेसेस, कप होल्डर्स भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही सीट बेल्ट की जो हाइट एडजस्टमेंट है वो भी यहाँ पर नज़र आ रही है। तो ये सारी चीज़ हमें यहाँ पर मिल जाएंगी। साथ ही यहाँ पर और भी अदर प्रीमियम फीचर्स आने वाले हैं जैसे कि panoramic sunroof, electronic parking brake, 360 degree camera, adaptive cruise control, ventilated seat और अडास फीचर्स भी यहाँ पर आने वाले हैं। सो कुछ ये सारे अपडेट्स हमें यहाँ पर इस डिज़ाइन पेटेंट से पता चल जाते हैं और इंटीरियर के अंदर हमें कुछ ये सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे।
दोस्तों ये था मेरी तरफ से एक update regarding the all new Tata Curvv जिसका डिज़ाइन पेटेंट लीक हो चुका था। और अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये फीचर्स कैसे लगे। साथ ही एक नया एलिमेंट, एक डिज़ाइन लैंग्वेज हमें जल्द ही मार्केट के अंदर देखने के लिए मिलने वाला है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको जो कूपे लाइक डिज़ाइन है वो पसंद आता है नहीं आता, वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है फॉर द tata curvv, ये भी आप बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को एक शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि ये जो नॉलेज है, ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है, शायद आपके फ्रेंड भी इसी इन्फॉर्मेशन का इंतजार कर रहे हैं। सो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।